एलो फ्रेंट्स आपका स्वागत है हमारी इस YouTube चैनल में हमारा आज का जो टोपिक है वो है राजस्तान की प्रतीक यह जो राजस्तान का प्रतीक है वो काफी महत्तुपुन टोपिक है जो सभी एक्जाम्स के लिए महत्तुपुन है और रीट में भी विश्यसकर जो है सभी विश्यों के लिए समन्न जो है topic है तो आपको इसमें से एक या दो प्रशन हैं वो पुछे जा सकते हैं तो हम वो प्रशन करेंगे जो आस तक पुछे गए हैं प्रशन नहीं बलकि हम सारे जो प्रतीक है उनके total जो महतुपन प्रशन बनते हैं जिसे जांटी भी कहा जाता है, 31 अक्टूबर 1983, याद रखना है, 31 अक्टूबर 1983 को इसे राज्य व्रिक्ष है, वो बनाया गया था, दूसरा प्रस्ण बनता है वेग्यानिक भासा में इसे प्रोसेशिप सिनेरिया के नाम से जाना जाता है तिसरा प्रस्ण है ये नागोर में सरवादिक है 1981, 1981 के अंदर इस पर एक डार्ग टिकट जारी किया गया था 60 पैसे का ओप्रेशन खेजड़ा इसी से सम्मंदित था जो 1991 में चलाया गया था इसे सम्मी ब्रिक्स भी कहा जाता है जिसकी पुझा विजय दस्मी यानि दसहरे के दिन होती है खेजड़ी का पेड़ है वो विष्णवी समाज के लिए भी काफी महत्तोपून है विष्णोई सम्मदाई इसे सम्मी ब्रिक्स के नाम से जानते हैं इसे समाने भासा में सीमलो कहा जाता है खेजड़ी की जो हरी फलिया लगती है गर्मी में उसे सांगरी कहते हैं और सूकी फलियां होती है उसे खोका भी कहा जाता है खेजडी के जो पुस्प है उसे मिंजर कहा जाता है पत्तियों का जो चारा है उसे लूम या लूंग कहा जाता है नेक्स्ट ये भी हमें ध्यान में रखना है पांडू ने अज्यातवास के दुरान अपने जो अस्तर सस्तर चिपाये थे वो खेजडी के नीचे ही खेजडी के वरिक्स के नीचे ही गोगाजी और जुजार बाबा के मंदिर होते हैं सेखावाटी में सबसे ज़्यादा है और मैंने बताया नागोर में संख्या सबसे ज़्यादा है हर्यानवी भासा में इसको जांटी कहते हैं तमील भासा में इसे पे में कहते हैं कन्नड भासा में इसे बनना बननी बंगाली में इसे साइगाच और सिंदी में छोकडा के नाम से जाना जाता है खेजडी की रक्षा करते हुए ही सन 1606 में पहला बलिदान जोदपुर के रामसरी गाव में कर्मा और गोरा द्वारा दिया गया था 1730 में 363 लोगों द्वारा खेजड़ी गाव में है वो बलिदान दिया गया था अमरिता देवी विश्णोई के नेतरतुव में तो उसी दिन को याद रखते हुए वहाँ पर प्रतिवर्स विश्वा का एकमातर व्रिक्स मेला लगता है यह अपने को खेजड़ी के संदर्म में है वो सारी बाते ध्यान में रखनी है जो यह खेजड़ी जो हत्याकांड हुआ था 363 लोगों की जान गेती उसमें अबे सिंग है वो महराजा थे उसके बाद 12 सितंबर 1978 से है वो खेजड़ी दिवस है वो मनाया जाता है और प्रतिवर्स से 12 सितंबर को खेजड़ी दिवस मनाया जाता है और वन्ने जियों की सरक्षन के लिए अमरिता देवी स्नोई के नाम से पुरुष कार भी दिया जाता है तो ये अपने को सारे ध्यान में रखने है खेजडी से सम्मधित मैंने लगबग 20 इसक्यूशन बताए है नेक्स्ट जो है वो है राज़े पुस्प रोहिडा इसे भी सेम डे 31 अक्टूबर 1983 को ही राज़े पुस्प है वो गोसित किया गया था इसका वेग्यानिक नाम है वो टीकों मेला अंडू लेटा है और इसे जोधपुर में मरू टीक के नाम से भी मरू शोभा के नाम से भी जानते है केजडी व्रिक्स को राज़स्तान का सागवान या मरू शोभा भी कहा जाता है इसकी लकड़ी काफी मजबूत होती है इसलिए इसे राज़स्तान का सागवान कहते हैं क्योंकि इससे फरनीचर है वो बनाया जाता है इसे पस्यमी भाग में सबसे ज़्यादा मत्रा में देखा जाता है इसके जो फूल होते हैं वो फूल विसेजकर मार्च और अप्रेल में आते हैं ये भी ध्यान में रखना है मार्च और अप्रेल में आते हैं एक जरविल नामक रेगिस्तानी चुवा है जो रोहिडे को काफी नुकसान पहुंचा रहा है नेक्स्ट प्रतीह जो है राज्य वन्य पसु चिंकारा राज्य पसु दो को दर्जा मिला हुआ है एक तो है चिंकारा और दूसरा है उंट तो हम पहले चिंकारा की बात करते हैं जो वन्य पसू है उंट है वो पालतू पसू के सिरेणी के अंतरगते शामिल है तो चिंकारा चिंकारा को रज्य पसू का दर्जा है वो 22 मई 1981 को दिया गया था इसका वेगयानिक नाम गजेला गजेला भी है यानि इसे गजेला गजेला भी कहा जाता है यह एक एंटिपॉल प्रजाती का जीव है नीलगाई जिस प्रजाती के उसी प्रजाती का यह है इसे छोटा हरिन भी कहते है इसके लिए जो नाहर गड़़ा भ्हरन ने है वो Famous है सबसे जादे ये जोदपूर में देखे जाते हैं चिंकारा और हिरन में इतना अंतर है कि चिंकारा के सिंग आजीवन बने रहते हैं जबकि हिरन है वो हर वर्स सिंग गिरा देता है और नए सिंग उसके जो है वो आ जाते हैं ये भोले सिमुव का चक्राकार सिंग वाला एक जी होता है जिसके पेट के नीचे का भाग है वो सफेद होता है और उपर का जो वाध है उपर का जो भाग है वो अखरोड के रंग जैसा होता है एक धान में रखना है फ्रेंड्स एक चिंकारा नाम का वाद्दे अंतर भी है त Domestic Animals Ready के अंदर सामिल किया गया है यह अपने को ध्यान में रखना है उंट को उंट के संदरप में जो मिटिंग है इसे जो सरंक्षन करने की वो 31-2014 को जो है वो विकानेर में हुई थी और उसे राज्य पसु गोसित किया गया था लेकिन पूर्ण दर्जा है वो 19 दिसंबर 2014 को दिया गया 31-2014 को मिटिंग हुई थी मिटिंग में तैय किया गया इसे राज्य पसु गोसित किया जाएगा और 19 दिसंबर 2000 को इसे दर्जा है वो प्रदान कर दिया गया विगानिक बासा में इसे कैमेलेकेस ड्रोमेडेरियस कहा जाता है यह चिंकारा का गया फ्रेंस इसका राजस्तान संधान के अंद्र है वो जोहडवीर्ड है और सरवाधिक उन्प है वो जेसल मेर के अंदर पाये जाते हैं राजस्तान में भारत की सबसे जzy्यादा उंठ है वो पाए जाते है सरवादिकूंट जैसलमेर में है जबकि सबसे कम प्रताप गढ़ में है केमल मिल्क डैरी है केमल मिल्क की डैरी भी इस्तित है राजस्तान के जो उठ है उठनी के दूध को अक्टूबर 2000 को सरवस नाले ने मानव सरीर के लिए सबसे षरेष्ट दूध है वो गोशित किया था 2000 के अंदर सरोस नाले द्वारा यह मदूमेह की भी ओस्दी है नाजना की उंट सुंदर्ता के लिए विख्यात है जबकि गोमट फलोदी के उंट है वो सवारी के लिए प्रसिद है इसे रेगिस्तान का जहाज भी कहते है क्योंकि यह रेगिस्तान में तिव्रगती से चल सकता है उंटो का पालन पोशन है वो राइका जाती करती है उंटो की चमडी पर बनने वाली कला है वो उस्ता कला कहलाती है नेक्स्ट है राज्ये पक्सी गोडावन गोडावन जो है वो एक पक्सी है राज्य पक्षी है वो घुशित किया गया है मुख्यताय यह अफरिका का है यानि अफरिका में मुख्यरुख से पाया जाता है राज्य पक्षी 21 माई 1981 को गुशित किया गया था जिसका वेग्यानिक नाम है Cryotis Nigri Caps है यह है काफी सरमिला पक्षी है जिसे हम सोहंत चीडी, सास्तानी अवासा के लोग वहाँ पर कहते हैं, इसे ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के नाम से भी जाना जाता है, हडोती में से जो है थोड़ा बहुत मोर से मिलता जुलता होने के कान माल मोरडी कहा जाता है, ये सबसे ज़्यादा सोर्शन, सोकलिया और मरूद्धान में मिलता है, ये जेसल मेर के मरूद्धान में इसकी संक्या काफी ज़्यादा है, 1980 में गोडावन से सम्मंदित पहला अंतर राश्ट्रिये सम्मेलन है, वो किया गया था जैपूर के अंदर, कोडावन के सरंक्षन के लिए राज्य सरकार ने 5 जून 2013 को राश्टिये मरूद्धान जेसल मेर में प्रोजेक्ट ग्रेट इंडियन बस्टेड प्रारम्ब किया है, 2011 में रेट डाटा लिस्ट में इसे एक प्रजाती माना गया है, ये दिखने में सतर मुरुक के बाती होता है, देख सकते हैं आप चितर में, और इसका सबसे प्रिये भोजन है, वो मुंग फली या तारा मीरा है, इसकी उंचाई लगबग चार फिट तक हो सकती है, ये अपने को सारे इसके संदरब में ध्यान में रखने है, नेक्स्ट है, राज्य निर्ते घुमर, 1986 में, यानि घुमर को राज्य निर्ते का दर्जा है, वो 1984 के अंदर दिया गया था, इसकी उत्पती है, वो इस्या के भ्रंग या म्रिग निर्ते से मानी जाती है, इसे मांगलिक अवसरों पर किया जाता है, तीज, तोहार, आदी समय पर किया जाता है, तीन रूप होते हैं, छोटी जो बालिकाएं करती है, उसे बोलते हैं जुमरिया, गरासिया स्त्रीज जो निर्टे किया जाता है समाने रूप से जैसा कि आप चित्र में देख रहे हैं उसे बोलते हैं गूमर इसे राज्य की निर्टों का सिर्मोर या फिर राज्य की आत्मा भी कहा जाता है तो ये अपने को इसमें गूमर में ध्यान रखना है राज्य गीत केसरिया बालम यह आपने सुनाओगा केसरिया बालम आओ नी पधारो महारा देश यह काफी जो है फेमस गीत है इसे पहले बई सबसे पहले इसे गया था मांगी बई ने उद्देपूर में गया था लेकिन इसे वास्तम में सही स्थान जब मिला जब अल्ला जिला भाई ने इसे अंतराष्टिये प्रसिद्धी है प्रदान की थी अंतराष्टिये सम्मेलन में इसको गया था इसलिए इसको अंतराष्टिये प्रसिद्धी मिली यह बिकानेर की निवासी है और इन्होंने सबसे ज़्यादा बार इसको गया है अल्ला जिला भाई को रास्तान की मरू कोकिला कहा जाता है और ये जो गीत है वो मांड गाय की शेली का है फ्रेंट्स यदि ये सब चीज़े आपको अच्छी लग रही है ये टोपिक अच्छा लग रहा है तो इसे जरूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसे लाइक जरूर कीजिएगा हम आपके लिए सबी टोपिक है वो लेकर आएंगे नेक्स्ट परसन है राज्ये का सास्त्रिय निर्ते है कत्थक राज्ये सास्त्रिय निर्ते है वो है कत्थक कत्थक है वो उत्री भारत का मुख्य निर्ते है जिसका प्रमुग घराना है वो लखनव है लेकिन अपने राजस्तान में इसका मुख्य घराना है वो जैपूर है और इसके जो जनक है जनम दाता है वो भानुजी महराज को माना जाता है नेक्स्ट है राज्ये खेल बॉस्केट बॉल बॉस्केट बॉल को राज्य खेल का दर्जा दिया गया है 1948 में उसमें एक समय में एक टीम में पांच खिलाडी कोट में खेलते हैं सरकार द्वारा जैपुर में बाली का वरक के लिए और जैसल मेर में बालक वरक के लिए बास्केट पेल अनुस्तान चात्रवास है प्रारम की है खिलाडी इसके हैं खुशी राम जिने भारत का स्कोरिंग मशीन कहा जाता है स्कोरिंग मशीन खुशी राम को कहा जाता है इसे राज्य खेल का दरजा 1948 में दिया गया था ये अपने को धान में रखना है जैसा चितर में दिख रहा है वैसे खेल क्या है वो होता है लगवग राज्य लोक वद्दे अलगो जाब ये है बांस से निर्मित एक वायू वद्दे अंतर है बांस से निर्मित है जिसमें दो बांसूरियां होती है इसमें अंगुलियों को रखने के लिए किसी में पांच या किसी में छे छे दोते हैं जाददर में पांच होते हैं कहीं कि छे भी देखने को मिलते हैं दोनों बांसरियों को एक साथ बजाया जाता है अलवर में मेयो समुदाय के लोग विशेश रूप से इसको उपयोग में लेते हैं तो ये सारी चीज़े अपने को इसमें अलगोज्या के अंदर ध्यान में रखना है नेक्स्ट है रज्यकवी सुर्यमल मिस्रन इनका जन्नम समवत 1815 में याद रखना है फ्रेंट समवत 1815 में हुआ था ये जो है समवत 1815 इसमें ध्यान रखना है बुंदी के महराव रामसी है के दरबारी थे ये इन्होंने वन्स भासकर, वीर सत्सई, वसंत विलास ये दोनों आपको ध्यान में रखना है ये दोनों आपको ध्यान में रखना है काफी बार पुछे जाते हैं ये दोनों वन्स भासकर और वीर सत्सई ये काफी महत्यों पुण है तो आपको दोनों ही ध्यान में रखना है नेक्स्ट है आधुनिक राजस्तानी कव्य के पूरोधा कवी माने जाते हैं सुर्यमल मिस्रन वीरसत्सई के समय इन्होंने वीरसत्सई में समय पल्टी सीज की गोशना की थी और स्वतंतर्ता के लिए लोगों को है वो प्रेरित किया था कि स्वतंतर्ता के लिए जो है इन्होंने लोगों को काफी ज़्यादा मत्रा में है वो प्रेरित किया था इन्होंने अपनी क्रांतिकारी रचनाओं से सब को प्रभावित किया था वीरसत्सई के अंदर स्वतंतरता के दुरान इन्होंने काफी करांतिकारी रचनाए है वो लिखी थी और इन पर एक डार्क टिकट भी जारी किया गया है 1990 के अंदर जो आपको दिख रहा है यहाँ पर इनोंने इन पर एक डार्ग टिकट है वो भी जारी किया गया है सुर्यमल मिस्रन के उपर तो हमारे राज्य का भी है वो सुर्यमल मिस्रन है राज्य की जो बासा है वो हिंदी है राजस्तान दिवस है वो 30 मार्च को मनाया जाता है राज्ये की राजधानी है वो जैपूर है ये तो है इसके लावा में कुछ और तथे आपको बता रहा हूं इंपोर्टेंट राज्तान अपने वर्तमान सो रूप में 1 नवंबर 1956 को आया था राज्तान इत्यास लेखन के पिता कंडल जैंस टोड को माना जाता है राज्तान में थार का प्रिवेश दुआर है वो जोधपूर है राज्तान का धातु नगर है वो नागोर है पहाडो की नगरी है वो डुंगरपूर है रेगिस्तान का गुलाब जैसल मेर को कहा जाता है तो ये friends जो हैं वो काफी important तथे हैं उनको लेकर ही ये video बनाया है इसको ज़्यादा से ज़्यादा share करें और इसके संदर्म में हमें जानकारी दे इसमें अधी कोई truth होती है तो मैं आपको description में हैं वो बता दूँगा तो आप description ज़रूर देख के जाएए थैंक यू